Hello friends, welcome back to my YouTube channel. I am Khushi fashion designer. So friends, आज मैंने आप लोग के लिए न्यू डिज़ाइन लाई हूँ। इसमें प्रिंसेस कट में हम बनाने वाले हैं ब्लाउज। ये है ट्रांसफ्रंट ब्लाउज, ये फ्लावर नेट का बनता है। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरी पूरी वीडियो देखिए और इसमें बताइए कि मेरा वीडियो कैसा लगा आप लोग को। और सिलाई की पूरी वीडियो है इसमें और stitching की भी पूरी वीडियो है, तो लास्ट तक आप ज़रूर देखिए। तो देखिए, पहले हम स्लीव्स कट कर लेंगे। यहाँ पे जो बॉर्डर है हमारे पास वो कपड़े में ऑलरेडी अटैच है और ये जो डिज़ाइन बनी हुई है तो इसे हमें आस्तीन में देना है। ये कस्टमर का ब्लाउज़ है, तो मैं आप लोग को इसकी कटिंग और सिलाई बताने वाली हूँ। तो मैंने उसे कट कर लिया है, दोनों पार्ट्स को अलग कर लिया है। हमारी स्लीव्स कट गई है और जो ये बॉर्डर बचा हुआ है उसको हम नीचे लेंगे फ्रंट भाग में और ये पंद्रह इंच पे हम निशान लगा लेंगे। हमारा चौदह इंच का ब्लाउज की लंबाई होगी। पंद्रह इंच पे निशान लगाने के बाद चार इंच पे हम निशान लगाएंगे जो नेक का होता है, ढाई इंच पे शोल्डर और आर्म होल के लिए साढ़े छः इंच पे आएगा। ये आर्म होल बन के रेडी है। अब इसे हम कट कर लेंगे। पूरा ऐसे कट कर लेना है। और जो चार इंच पे हमारा नेक है और ये जो सीना आएगा वो ग्यारह इंच पे करेंगे, क्योंकि छत्तीस इंच का हमारा सीना है। तो हम एक दो, डेढ़ या दो इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे, क्योंकि एक्स्ट्रा कपड़ा हमें रखना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार इंच पे हम जैसे इसकी चौड़ाई लेते हैं और जिसकी लेंथ होती है वो ढाई इंच की लेंगे, क्योंकि आधे से हम अस्तर लगाने वाले हैं। ये ट्रांसफ्रंट ब्लाउज है तो पाँच इंच पे हम अस्तर लगाएंगे। तो इसीलिए हम ब्लाउज का जो नेक होता है फ्रंट पार्ट में वो छोटा ही रखते हैं, ढाई या तीन इंच का। और ये बैक पार्ट हम तैयार कर लेंगे, कट कर लेंगे और फ्रंट पार्ट को ही इसके ऊपर रख के हम बैक पार्ट कर लेंगे। फिर नेक हम अलग से इसे कट कर लेंगे। ये भी पंद्रह इंच का कट होगा हमारा। तो देखिए फ्रेंड्स, कुछ ऐसे कट करना है तो उसको रख के हम कट कर लेंगे तो इजी पड़ता है। तो ऐसे ही हम कट कर लेंगे, डबल से नाप की ज़रूरत नहीं होती है। तो देखिए फ्रेंड्स, चार इंच पे हमने रख लिए हैं, कट कर लिए हैं। और जो चार इंच पे हमने फ्रंट पार्ट में किए थे तो बैक पार्ट में भी चार इंच पे रखेंगे। और ये ग्यारह इंच पे गले की हम लंबाई रखे हैं, ग्यारह इंच पे थोड़ा सा बड़ा गला होना हमें कस्टमर को। तो यहाँ से ढाई इंच पे आएगा, जो हम राउंड शेप दिए हैं वो ढाई इंच पे ही आएगा। और यहाँ से हम थोड़ा ये बूंद टाइप में आकार दे देंगे, जो गोलाई पे यहाँ से गोलाई करते हुए ये हमारा गला कट जाएगा। तो इसे हम गला काट लेंगे। और वहाँ पे डोरी लगती है ऊपर में और बैक हुक का ही ये ब्लाउज है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे इस प्रकार से कट कर लेना है।
ये हमारा गला रेडी हो चुका है, बैक पार्ट हमारा रेडी हो गया है कट के। बहुत ही खूबसूरत ब्लाउज़ दिख रहा है। अब हम अस्तर पे कट कर लेंगे। अस्तर पे हमें कट करना है। पहले हम पंद्रह इंच पे ही निशान लगा लेंगे, फिर जितना हमें कम करना है उतना माइनस कर लेंगे। जैसे कि हमने चार इंच पे गला रखे थे तो चार इंच पे वैसे ही गला का निशान लगाएँगे और ये पाँच इंच पे हम ऐसे कट मतलब निशान लगा के कट करना चाहेंगे, वैसे ही कट होगा। और ये साढ़े छः इंच पे आर्म होल आता है तो साढ़े छः इंच पे हमने आर्म होल लिए और तो ये ऐसे राउंड करके ऐसे हमारा ये कट होगा ब्लाउज। तो ये देखते जाइए, पूरा वीडियो समझिए और देखिए मैं इसको कैसे सिली हूँ। आप लोग ज़रूर देख के बताइए आप लोग को कैसा लगा। मेरा मेथड आप लोग को बहुत इजी लगेगा, बहुत सरल तरीके से मैं आप लोग को बताती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे आर्म होल को हम ऐसे ही कट कर लेंगे। तो ये सिंगल अस्तर का है, ये जैसे कि पैडेड वाला ब्लाउज नहीं है, जो हम फोम लगा के ब्लाउज बनाते हैं उसके लिए डबल अस्तर लगता है। तो ये सिंगल है तो सिंगल हमने ऐसे कर लिए हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस प्रकार से दिखेगा बनने के बाद। ट्रांसपेरेंट ऊपर में नेट आता है और अंदर से अस्तर जाता है। ये बैक पार्ट को भी हम उसी तरीके से कट कर लेंगे, पाँच इंच पे निशान लगा के। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच इंच पे हम ऐसे निशान लगा लेंगे। इसे आधा इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे, साढ़े पाँच इंच। बैक पार्ट में हम बड़ा ले सकते हैं ट्रांसपेरेंट के लिए। अभी यहाँ से हम इसे सीधा कट कर लेंगे और यहाँ से थोड़ा सा राउंड शेप दे देंगे जैसे उसमें हम कट करे हैं। अब इसमें हम तिरछी पट्टी कट कर लेंगे। तिरछी पट्टी कट करके हम ब्लाउज के जो नेक है उसे बनाएंगे। नेट से ही बनाएंगे, कोई भी अस्तर अस्तर से नहीं बनाएंगे, हम तिरछी पट्टी से बनाने वाले हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सिलने के लिए पहले हम अस्तर को सिल लेंगे। ऐसे पट्टी लगा के सिल लेना है, फिर इसे ऐसे पलटा के सिल लेना है। जो नेक आएगा वहाँ पे फिनिशिंग आ जाती है, तो ये ज़रूरी होता है, सबसे मेन पार्ट होता है ये ट्रांसपेरेंट नेक में। ये ट्रांसपेरेंट के लिए हम इसको ऐसे ऊपर से रख लेंगे, फिर इसे सीधी सिलाई एक लगा देंगे। आर्म होल हम ऐसे जोड़ते हुए वहाँ से सीधा सिलाई एक लगा लेंगे। अच्छे से रखते हुए ब्लाउज को लगा लेना है। और जो नीचे का पार्ट होता है उसे हम ऐसे पलटा के इधर से अस्तर के ऊपर ऐसे रख के यहाँ से सीधी एक सिलाई लगा लेंगे। ये जो सीधी सिलाई लगाएंगे फिर इसे हम पलटा लेंगे। ये उल्टे पार्ट से होता है, अभी इसे हम सीधा कर लिए तो हमारा बहुत ही फिनिशिंग ब्लाउज बन जाता है। हमें एक्स्ट्रा कोई पट्टी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, हम इसके नीचे लेस भी लगा सकते हैं। तो हमने यहाँ से एक सिलाई मार ली है और प्रिंस कट देने के लिए हमने चार इंच पे निशान लगाए हैं। लंबाई भी चार है और यहाँ से चौड़ाई भी चार होती है। फिर ऐसे राउंड शेप कर दिए दोनों तरफ हमने इसे निशान को लगा के और ऐसे हम राउंड शेप में देते जाएँगे। कुछ भी काटने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी वैसी ज़रूरत नहीं है, हम अच्छे से काट के इसे अच्छे से आराम से सिल सकते हैं। ये बहुत ही इजी मेथड है, आप प्रिंस कट ऐसा बनाओगे तो कस्टमर लोग की लाइन लग जाएगी, उन लोग बोलेंगे कि कितना अच्छा ब्लाउज़ और कितना फिनिशिंग है, कोई भी कट नहीं, कोई भी ये नहीं, ज़्यादा झंझट नहीं है ये ब्लाउज बनाने में, बस इसे भी ऐसे ही सिल लेंगे। मैंने इसे पहले से पलटा दिया था नेक को, जो नीचे का पार्ट होता है, बैक पार्ट में हम पहले ही पलटा के सिलाई लगा लिए हैं। अब यहाँ पे हम टक्स दे देंगे, चार चार इंच पे हमें टक्स देना है और तीन इंच की हमें टक्स की लंबाई रखना है, तीन या साढ़े तीन इंच की। इसे टक्स भी बन गया है। अब हम गला बनाएँगे तो ये जो तिरछी पट्टी हमने जोड़ ली है, फिर इसमें गले को बनाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे बहुत ही सावधानी से बनाए फ्रेंड्स, जो कोना है इसे बहुत ही आराम से बनाना होता है, अच्छे से रख के। तो देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस प्रकार से ऐसे मशीन को उठाते हुए हमें फिर दबाना है, फिर सिलना है। तो हमारा जो कोना है बहुत अच्छे से बन के रेडी होता है। डायरेक्ट डायरेक्ट सिलने की कोशिश करेंगे तो वो बनेगा भी नहीं और जो कोना है कोना भी परफेक्ट नहीं आएगा। फिर यहाँ पे कट कट के निशान दे देंगे। जो छोटे छोटे नॉट्स होते हैं कट होते हैं वो देना बहुत ज़रूरी होता है ताकि हमारा ब्लाउज का जो नेक है वो अच्छे से सावधानी से पलटे। और ये पलटने के लिए हमें देना ही पड़ता है राउंड शेप में कट। और ये हम एक सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर दिए हैं। तो ये हमारा बैक पार्ट रेडी हो चुका है। तो देखिए इस प्रकार से कुछ बैक पार्ट हमारा रेडी है और बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। अब फ्रंट पार्ट में भी हम इसे नेक को कंप्लीट कर लेंगे। ये नेक को कंप्लीट करने के बाद शोल्डर अटैच करके, स्लीव्स अटैच करके, फिटिंग डाल के हमारा ब्लाउज रेडी। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही कट कट कर देंगे। ये हो गया है बॉट नेक, नेक में हम बना लिए हैं ब्लाउज को। ये कंप्लीट हो गया है। तो देखिए शोल्डर जोड़ देंगे। शोल्डर जोड़ने के बाद हमारा ये रेडी हो चुका है। और देखिए शोल्डर हमारा अटैच होने के बाद हम स्लीव्स अटैच करेंगे। स्लीव्स अटैच करने के लिए हम सेंटर पार्ट से अटैच करते हैं। सेंटर से स्लीव्स अटैच करने के लिए आप लोग मेरे वीडियो को देखिए और समझिए कि मैं कैसे सेंटर से अटैच करती हूँ। जो सेंटर से हम स्लीव्स अटैच करते हैं वो बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही अच्छे फिनिशिंग देती है, इसीलिए हमें स्लीव्स सेंटर से अटैच करना होता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसे हम जो बैक पार्ट है उसे कट कर लिए। वहाँ पे हुक पट्टी आएगी तो हुक पट्टी के लिए हमने अस्तर लेके छोटा सा उसे कट करके सिलाई करके पीछे पलटा के हमने अटैच कर दिए। तो यहाँ पे हुक लगता है। तो इसे अटैच होने के बाद हम इधर लगाएंगे जो हुक की हम कांच बनाते हैं उसे हम उल्टे तरफ से करके पीछे सामने की ओर कांच बनाएंगे। हम मशीन द्वारा ही बनाएंगे, मशीन से ही बना के अटैच करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा कुछ इस प्रकार से बन गया है। इसे यहाँ से एक एक सिलाई दे देंगे तो हमारा कपड़ा उठेगा नहीं इधर उधर से और फिट बैठेगा। और ऐसे मोड़ के एक सिलाई दे के फिर हमें टक्स बनाना है। यहाँ पे जो हम टक्स बना लेते हैं और इसमें इंसर्ट करने के लिए हुक को कुछ इस प्रकार से बनाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसे बनाते हुए ला लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ब्लाउज फिटिंग हो गया है, हमारा ब्लाउज बन के रेडी हो गया है। कैसा लगा आपको मेरा वीडियो, आप लाइक share comment करिए और मेरे पूरे वीडियो ज़रूर देखिए, आप लोग को कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। Bye bye.